अमेरिकी नागरिक के सामने Cab driver ने किया मास्टरबेट अलार्म बजाने पर गिरफ्तार। एक चौंकाने वाली घटना में एक 40 वर्षीय अमेरिकी नागरिक ने एक Cab driver पर सवारी के दौरान उसके सामने कथित तौर पर हस्त मैथुन करने का आरोप लगाया। टाइम्स ऑफ इंडिया की एक रिपोर्ट के मुताबिक डीएन नगर पुलिस ने Cab driver योगेंद्र उपाध्याय को पकड़ा और उन्हें बांद्रा की एक हॉलिडे कोर्ट में पेश किया, जहां उन पर आईपीसी की धारा तीन सौ चौवन ए और 509 के तहत आरोप लगाए गए हैं। यूएस आधारित व्यवसायी एक महीने से काम के सिलसिले में भारत में है। वह शनिवार को अपने साथियों के साथ दूसरे शहर से काम खत्म कर वापस मुंबई जा रही थी। सवारी के लिए बुक की गई एसयूवी में शिकायतकर्ता को ड्राइवर के अलावा आगे की सीट पर बैठाया गया था। उसके साथ ही एक एक करके उतरते गए और अंत में उसे अकेले ही उतरने के लिए छोड़ दिया गया। महिला के शोर मचाने पर राहगीरों ने आरोपी चालक को पकड़ लिया। किसी ने डीएन नगर थाने को सूचना दी। पुलिस मौके पर पहुंची। इसके बाद पुलिस ने उसे पकड़ लिया और थाने ले गई, जहां उसके खिलाफ मामला दर्ज किया गया है। महिला को अंधेरी पश्चिम में उतरना था। चालक ने वाहन में हस्त मैथुन करना शुरू कर दिया। यह जानने के बाद कि क्या चालक यह जानने के बाद कि क्या चल रहा है, उसने उसे जेपी रोड पर कार रोकने के लिए कहा और उतर गई। उसने एक अलार्म बजाया जिससे चालक आकर्षित हुआ। एक पुलिस अधिकारी ने कहा कि राहगीरों का ध्यान उसकी मदद के लिए दौड़ पड़ा। 40 वर्षीय उपाध्याय की पहचान गोरेगांव के निवासी के रूप में की गई है, जिसका अब तक कोई आपराधिक रिकॉर्ड नहीं है।